Hello guys, welcome to THECARSHOW. आज आपके सामने है all new 2024 Hyundai Creta facelift. Hyundai Creta facelift 2024 का प्राइस 10.99 लाख रुपीस से स्टार्ट होता है और जाता है 19.99 लाख रुपीस तक। इस कार के अंदर आपको यहाँ पे काफी सारे वेरिएंट्स ऑफर किए जाते हैं, जैसे कि E, E X, S, S option, S X, S X tech और एस एक्स ऑप्शन। आज है हमारे पास इसका एस ऑप्शन वेरिएंट, जो कि आप यहाँ पर पहचान सकते हो इसके अलॉय व्हील से। एंड इस पर्टिकुलर कार का ना एक शोरूम प्राइस है 15.82 लाख रुपीस, क्योंकि ये है डीजल वाली Hyundai Creta, जो कि ना परफॉर्मेंस के मामले में बहुत ही ज़्यादा टॉप क्लास है। बाकी अब यहाँ पर क्या कुछ इस वेरिएंट के अंदर ऑफर किया जाता है उस सब की बात ना हम डिटेल में आज की इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं, तो ज़रूर से वीडियो के लास्ट तक बने रहें। सबसे पहले आपको यहाँ पर इसमें कुछ इस तरह की ग्रिल देखने को मिल जाती है। डार्क क्रोम का यूज आपको यहाँ पर इसमें पूरा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इसमें सेंटर में Hyundai का लोगो, एलईडी डीआरएल्स आपको यहाँ पर इसमें देखने को मिल जाते हैं ऊपर की तरफ, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया लगते हैं। साथ ही इंडिकेटर्स भी आप यहीं पर इसमें देख सकते हैं एंड ये भी आपको यहाँ पर एलईडी में ही दिए गए हैं। हेडलैम्प यूनिट की बात करें तो यहाँ पर आपको क्वाड एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको दो यूनिट्स दिए गए लो बीम के लिए और दो आपको मिल जाते हैं हाई बीम के लिए। फॉग लाइट्स इस कार से यहाँ पे कंप्लीटली डिलीट कर दिए हैं Hyundai ने। बाकी नीचे आप स्किड प्लेट देख सकते हो सिल्वर कलर की, ये आपको मिल जाती है। बाकी ना काफी बड़ा बड़ा सा डिजाइन इसका ओवरऑल स्किड प्लेट का कर दिया। आपको कैसा लगा इस कार का ओवरऑल फ्रंट, मेरे को ना कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। बाकी ना इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर आपको यहाँ पे कोई भी फ्रंट पार्किंग कैमरा या फिर फ्रंट पार्किंग सेंसर्स वगैरह नहीं मिलता है। साथ ही साथ ना एडास वगैरह भी इस वेरिएंट के अंदर नहीं आने वाला है। और यहाँ पर साइड में आप देख सकते हो आपको यहाँ पर इसमें मिल जाएंगे 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स, जो कि आपको पूरे ब्लैक कलर में दिए जाते हैं। अपोलो ब्रांड के यहाँ पर इसमें टायर्स हैं, two one five sixty R seventeen यहाँ पर इनमें टायर प्रोफाइल है। कैसा लगा इसका अलॉय मेरे को कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। बाकी ना आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स इस कार में एज स्टैंडर्ड ही प्रोवाइड की जा रही है। एंड ओवरऑल लुक भी आप यहाँ पर देख सकते हो कार का कंप्लीट साइड से ऐसा कुछ ये रहने वाला है। यहाँ पर ओआरवीएम्स की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट एंड फोल्ड दोनों ही आप यहाँ पर इसके ओआरवीएम्स को कर सकते हैं। इंडिकेटर भी यहीं पर इसी के ऊपर प्लेस्ड है। यहाँ पर डोर हैंडल्स में बॉडी कलर रहेगा और रिक्वेस्ट सेंसर भी आपको मिलेगा इसमें कीलेस एंट्री के लिए। यहाँ पर एक सिल्वर इंसर्ट पूरा मिल जाता है। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पर इसमें दी गई है 190 mm की और फुल बॉडी क्लैडिंग तो आप यहाँ पर कार की देख ही सकते हैं। यहाँ पर नीचे भी सिल्वर इंसर्ट्स आपको मिलेंगे और ऊपर यहाँ पर आ जाती हैं रूफ रेल्स सिल्वर कलर में, पैनोरामिक सनरूफ और यहाँ पर इसमें शार्क फिन एंटीना। बाकी तो ऐसी कुछ ये कार है कंप्लीट। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर है high mounted brake stop light and spoiler के साथ ही आपको मिलेगी। रियर वाइपर वॉशर डिफॉगर सब कुछ आ रहा है इस कार के अंदर, जो कि एक अच्छी बात है। पूरी कनेक्टेड टेल लैंप्स आपको यहाँ पर इसमें देखने को मिल जाती हैं।
जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। रात के टाइम पर तो इनका लुक ही बहुत ज़्यादा प्यारा आता है। ये तो ना एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट की हुई है इसके नाइट लुक के ऊपर, तो ज़रूर से आप चेकआउट उसे भी कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं Hyundai का लोगो, नीचे यहाँ पर इसमें कैमरा है, Creta की बैजिंग आपको मिल जाएगी, चार पार्किंग सेंसर्स हैं, reverse parking light, silver colour में आपको यहाँ पे भी स्किड प्लेट मिल जाती है जैसे कि आपको फ्रंट में मिलती है। और इस साइड से आप लोग देख सकते हो ये कार का ऐसा कुछ कंप्लीट रहने वाला है। पेट्रोल का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर इसके अंदर वैसे देखने को मिल जाएगा और टर्बो पेट्रोल के अंदर ये पर्टिकुलर वेरिएंट नहीं आने वाला है। अंदर चलते हैं कार के, रिक्वेस्ट सेंसर, डोर पैड की बात करें तो कुछ इस तरह का डोर पैड आएगा ड्यूअल टोन कॉम्बिनेशन के साथ जो कि है। और यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा कि आप जरूर से विजिट करें करिश्मा Hyundai चंडीगढ़। यहाँ पर कि ना आपको Hyundai की कार्स के ऊपर best deals and quickest deliveries offer की जाती हैं। बाकी तो ये वेरिएंट आप देख रहे हैं व्हाइट कलर के अंदर, पोलर व्हाइट इस पर्टिकुलर को कहते हैं। ऑल फोर पावर विंडो कंट्रोल्स आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं। ओआरवीएम्स फोल्ड आप कर सकते हैं जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया। यहाँ पर हार्ड प्लास्टिक है, नीचे आपको स्टोरेज स्पेस मिलती है, नीचे स्पीकर रहेगा, बॉटल होल्डर है। डोर ओपनिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। कार के अंदर एंटर एग्जिट करने में आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है। मैनुअली आप यहाँ पर इसकी सीट्स वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल कैबिन कुछ इस तरह का रहने वाला है इस पर्टिकुलर एस ऑप्शन वेरिएंट का। और ना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया Car Perfume के बारे में, जो कि है ये इन्वॉल्व का Citron जेल Car Perfume. ये परफ्यूम एक बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग एंड सूदिंग सी फ्रेग्रेंस आपको ऑफर करेगा। आपको यहाँ पर इसमें मिक्स थ्री इन वन लेमन्स की, लाइम्स की और साथ ही साथ ऑरेंजेस की फ्रेग्रेंस मिल जाती है, जो कि एक बहुत ही सूदिंग इफेक्ट आपको ओवरऑल प्रोवाइड करेगी। ऊपर यहाँ पर इसमें फ्रेग्रेंस कंट्रोल लिड भी आ रहा है। बाकी जेल टेक्नोलॉजी बेस्ड परफ्यूम है जो कि बिल्कुल भी ना लीक नहीं करता है। तो ज़रूर से जाकर इसे बाय करें, लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और सबसे खास बात यह है कि ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। बाकी इसको आप यहाँ पर किसी भी बॉटल होल्डर के अंदर अपनी कार में रख सकते हैं। और गाइस अब मैं आ चुका हूँ कार के अंदर एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो जरूर से वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ ना चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। बाकी आप यहाँ पर इसका कंप्लीट डैशबोर्ड देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ना प्रीमियम इसको ओवरऑल कर दिया गया है। यहाँ पर आपको सबसे पहले कीज़ दिखाना चाहूँगा इस कार की। तो यहाँ पर इसमें कुछ इस तरह की कीज़ आती है, लॉक, अनलॉक और इलेक्ट्रॉनिकली टेलगेट को सिर्फ अनलॉक करने के ऑप्शन के साथ। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो Hyundai का लोगो एंड ब्राउन कलर की ना काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम सी कीज़ आपको यहाँ पर इसमें मिल जाती है। And engine start stop switch आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ प्लेस्ड है। साथ ही हमें आपको यहाँ पे ऑटो इंजन ऑन ऑफ का स्विच मिलेगा और साथ ही यहाँ पे ट्रैक्शन ऑन ऑफ का है और यहाँ हेडलाइट लेवलर है, एसी वेंट आप देख सकते हैं ऐसा कुछ है। ये कुछ मैग्नेटिक से इन्होंने पार्ट दिया है इसमें एंड प्रॉपर यूज़ तो भी फिलहाल मैंने इसका ट्राई करके नहीं देखा है। आगे वाली वीडियोस के अंदर आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हो। स्टीयरिंग व्हील देखो यार कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है इस कार का, grey and glossy black inserts के साथ। टिल्ट वे में आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी के सभी क्रूज कंट्रोल और साथ ही एमआईडी स्क्रीन के लिए कंट्रोल्स मिल जाएंगे। इधर आपको मीडिया एंड टेलीफोनी कंट्रोल्स दिए गए। ऑटो हेडलैम्प्स आ जाएंगे इस कार के अंदर। यहाँ पर इसमें वाइपर के लिए टॉगल, पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पर मिलता है, सेम एज Hyundai Verna, जो कि आप सामने देख सकते हो। बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है मेरे को तो पर्सनली। सेम ही आपको वेन्यू के अंदर मिलेगा। टॉप एंड्स के अंदर ना थोड़ा डिफरेंट आएगा। बाकी ये देख रहे हो urea level, diesel exhaust fluid, ये सब भी आएगा इसके अंदर।
और यहाँ पर टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम है, ट्रिप मीटर्स है, और यही सब इसमें बेसिक चीज़ें आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। बाकी तो पूरी कनेक्टेड स्क्रीन्स लगती हैं ये, बट ये है नहीं क्योंकि यहाँ पे देखो सेंटर में थोड़ा सा गैप भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्पीकर की ग्रिल है, इसके अंदर वैसे एज सच कुछ नहीं है और थोड़ा सा नीचे नीचे से कर दिया ओवरऑल डैशबोर्ड और स्क्रीन वाला पार्ट। बाकी तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एट इंचेस का touch screen infotainment system, Android Auto, Apple CarPlay, wireless support करता है। टॉप एंड के अंदर भी आपको वायरलेस नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपको वायरलेस मिलता है। डी आर वी एम आ जाएगा, A M, F M, Bluetooth, U S B, ये चारों बेसिक फीचर्स हैं इसके अंदर। बाकी वाला पार्ट देख रहे हो, ये ना आपको यहाँ पर मैट कलर में देखने को मिलता है, ये ग्लॉस में नहीं है। बाकी ओवरऑल वही अच्छी बात है, स्क्रैच वगैरह पड़ जाते हैं इसके ऊपर। अपनी स्कॉर्पियन के अंदर है ना ये वाला पार्ट सेंटर वाला ग्लॉस में है तो उसमें काफ़ी स्क्रैचेस से आ गए। बाकी मैट में मेरे को तो ज़्यादा पसंद आ रहा है। और यहाँ पर दो एसी वेंट्स हैं, यहाँ पर ऐसी कुछ आपको फिनिशिंग मिलेगी, कॉपर कलर से आपको यहाँ मिल जाता है। और ये देखो इस वेरिएंट के अंदर भी ना आपको यहाँ पर dual zone climate control offer किया जा रहा है, मतलब इस साइड का टेम्परेचर आप अलग रख सकते हो और इस साइड का टेम्परेचर आप अलग रख सकते हो। एक साइड हीटर चलाओ, एक साइड एसी चलाओ और सर्द गर्म कराओ और बीमार हो जाओ। तो ये चीज़ यहाँ पर उन्होंने दी है। बाकी चलो प्रैक्टिकली अपना अपना यूज़ आप इसे कर सकते हो। यहाँ से फैन स्पीड वगैरह कम ज़्यादा हो जाएगी इसकी। हज़ार लाइट का स्विच यहाँ पर है, एयर रिसर्कुलेशन, एसी ऑटो का भी ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाएगा। और यहाँ पर इसमें फ्रंट और रियर डिफॉगर और सिंक ऑप्शन होता है यहाँ पे। जैसे मान लो इस साइड का मैंने कर दिया 25, इस साइड का कर दिया 22, तो सिंक करेंगे तो दोनों सेम हो जाएंगे। यहाँ पर ड्राइवर साइड की तरफ सिंक होता है बेसिकली। यहाँ पर आपको थोड़ी स्टोरेज स्पेस मिल जाएगी, यहाँ पे और स्टोरेज स्पेस मिल जाएगी। टाइप सी पोर्ट है, टाइप ए पोर्ट है, ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट भी है। Six speed manual gear box है, रिवर्स कैमरा आता है इसके अंदर, कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है। साथ ही पार्किंग सेंसर्स का डिस्प्ले आता है यहाँ पर इसके अंदर। ग्लॉसी ब्लैक पूरा पैनल है, दो बॉटल होल्डर्स हैं, हैंड ब्रेक मिल जाएगी। यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस दी गई है इसके नीचे और इसके ऊपर भी सॉफ्ट टच कुशनिंग दी जाती है। बाकी सीट्स आप देख सकते हो फैब्रिक के अंदर रहेंगी एंड ये आप देख रहे हो, बेज कलर के अंदर, साथ ही ग्रे इंसर्ट्स भी हैं, रेड स्टिचिंग भी है इसके अंदर। बेसिकली रेड ये है ना, थोड़ा ये कॉपर वाला कलर ही है, ध्यान से अगर हम देखते हैं तो, तो ये जो कलर है ना ये यहाँ पे स्टिचिंग में यूज़ किया गया। और सॉफ्ट सीट्स हैं, कंफर्ट वगैरह आपको यहाँ पर इसमें अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। और अगर टॉप एंड्स वगैरह लोगे तो उसके अंदर आपको वेंटिलेटेड सीट्स वगैरह तो मिलती हैं। यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस दी गई है। इसके अंदर लाइट वगैरह की बात करें तो लाइट वगैरह आपको एज सच इसमें यहाँ पे कोई नहीं मिलेगी, जैसे कि आपको टॉप एंड में मिल जाती है। ग्लव बॉक्स नॉर्मल साइज का लेकिन कूल्ड है। ऊपर आपको यहाँ सनशेड के अंदर वैनिटी मिरर मिलता है। मैनुअल डे नाइट आईआरवीएम आ जाएगा यहाँ पर इसके अंदर, ऑटो डिमिंग आईआरवीएम नहीं आता है। दो लाइट्स एलईडी में है, पीछे भी आपको साइड्स पर लाइट्स मिल जाती हैं। इधर टिकट होल्डर दिया गया है, सनग्लास होल्डर है और मैसिव पैनोरामिक सनरूफ आपको यहाँ मिल जाती है, जो कि आती है one touch open and one touch close function के साथ। तो आप देख सकते हो कुछ इतनी वाइड ओपनिंग आपको यहाँ मिलेगी। एंड इसी वेरिएंट से ना आपको बेसिकली इस कार में सनरूफ मिलनी शुरू होती है। तो अगर आप सनरूफ के शौकीन हो और थोड़ा बजट आपका कम है या फिर लिमिटेड है तो आप इस वेरिएंट की तरफ जा सकते हो। बहुत ज़्यादा पर्सनली मेरे को वैल्यू फॉर मनी लगा वेरिएंट। एलईडी लाइट्स हैं, 17 इंचेस अलॉय व्हील्स है, डिजिटल क्लस्टर है, वायरलेस एप्पल कारप्ले है, सनरूफ है बड़े साइज़ की। तो आपकी रिक्वायरमेंट्स ना मेरे हिसाब से तो इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर पूरी हो ही जाएंगी, मतलब जो बेसिक रहती है। बाकी जिसको टॉप एंड का शौक ज़्यादा है वो टॉप एंड की तरफ तो जा ही सकता है। बाकी आपको ओवरऑल वेरिएंट कैसा लगा मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। बाकी अब सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पर इस कार में आपको 6 air bags as standard offer किए जाते हैं। बाकी आपको यहाँ पर इसमें ABS with EBD, brake assist, ISOFIX seat mount, traction control, electronic stability control जैसे और भी फीचर्स मिल जाते हैं सेफ्टी के अंदर। बाकी ना अब चलते हैं बाहर एंड यहाँ से एक बारी खोल लेते हैं इसका हुड और बात कर लेते हैं इसके इंजन के बारे में। तो यार देखो इस कार में ना आपको बेसिकली तीन डिफरेंट इंजन ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। 1.5 लीटर naturally aspirated petrol, 1.5 litre diesel, 1.5 litre turbo petrol. पहले दो ऑप्शंस के अंदर ये वेरिएंट आपको मिलेगा। आज ये हमारे पास डीजल है इसका एंड ये 1.5 लीटर का डीजल इंजन इस कार के अंदर प्रोड्यूस करता है लगभग 115 PS की पावर और साथ ही साथ निकाल कर देता है 250 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। फोर सिलेंडर का डीजल इंजन ये रहने वाला है। इंसुलेशन आपको यहाँ पर इसमें मिलेगी। माइलेज वगैरह बहुत ईजिली 18 से 20 तक की एक्सपेक्ट कर सकते हो नॉर्मल सिटी यूज के अंदर। बाकी मेरे को पर्सनली ये इंजन इस कार में सबसे ज़्यादा पसंद आता है। बंद करते हैं इस कोड को एंड ओवरऑल मैं आपको बताना चाहूँगा बिल्ड क्वालिटी भी ना कहीं कहीं थोड़ी इंप्रूव मेरे को लग रही है। लाइक बोनट इसका पहले से हैवी हो चुका है एंड टेल गेट भी मेरे को पर्सनली थोड़ा सा हैवी इसका लगा है। एंड यहाँ पर अब हम चलते हैं इसकी बैक सीट में। तो ये गाइस इस कार का बैक डोर जो कि आपको यहाँ पर इसमें कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इसमें पावर विंडो का स्विच, मैनुअली आप यहाँ पे कर्टन्स को लगा सकते हैं अपनी कार के अंदर, लेकिन हमारे यहाँ चंडीगढ़ में तो यार इसका भी चलान हो जाता है तो इसको नीचे ही कर देते हैं। बाकी ना यहाँ पर आपको हार्ड प्लास्टिक्स मिलेंगे, स्पीकर बॉटल होल्डर दिया गया। डोर ओपनिंग की बात करें तो डोर ओपनिंग आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कार के अंदर एंटर एग्जिट करने में आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी। अंदर आपको यहाँ पे हेडरेस्ट मिल जाते हैं दो एडजस्टेबल टाइप के, सेंटर में यहाँ पे आर्मरेस्ट भी मिल जाता है जो कि आता है दो बॉटल होल्डर्स के साथ। फिलहाल अभी ये पैक्ड है और एक्स्ट्रा कुशनिंग वगैरह यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी जो कि आपको एस सिक्स वेरिएंट ऑनवर्ड्स मिल जाती है इस कार में। बाकी ना यहाँ पर आपको इसके अंदर एसी वेंट्स मिल जाते हैं और नीचे आपको यहाँ पर इसमें टाइप सी पोर्ट्स दिए गए फास्ट चार्जिंग के लिए। डैशबोर्ड लेआउट कुछ इस तरह का रहने वाला है इस कार का, जो कि ना काफ़ी ज़्यादा यार बढ़िया सा लग रहा है, बहुत प्रीमियम है इस कार के इंटीरियर्स। और यहाँ पर आपको मैप पॉकेट्स मिल जाती हैं और इस साइड पर वो आपको नहीं दी गई है। आगे वाली सीट अभी पूरी पीछे की हुई है और उसके बाद में मेरे को काफ़ी अच्छा ओवरऑल स्पेस मिल पा रहा है, कोई कमी नहीं है मेरे को यहाँ पे नी रूम में, लेग रूम में और साथ ही साथ ना हेड रूम में भी यहाँ पर मेरे को एज सच कोई कमी फील नहीं हो रही है। और थ्री एडल्ट ईजिली इस कार की बैक सीट पर बैठ सकते हैं। सेंटर में थोड़ा सा हम पे कोई खास दिक्कत आपको इससे वैसे नहीं आने वाली है। बाकी तो यार ऐसी कुछ ये कार है अंदर से कंप्लीट। एंड कलर कॉम्बिनेशन आपको ओवरऑल कैसा लगा मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना, मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। यहाँ पर लाइट आ जाती है जो कि एलईडी में सेम ही आपको उस साइड पर भी मिलेगी। यहाँ पर आपको कोई भी अलग से कोट हुक वगैरह इसमें नहीं मिलने वाला है, ठीक है। बाहर चलते हैं कार के एंड अब हम चेक कर लेते हैं इस कार का बूट। तो ना इसके टेल गेट को ओपन करने के लिए आपको यहाँ मिल जाएगा एक electromagnetic tail gate opener button.
जिसको कि प्रेस करके आप इसका टेल गेट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाता है इसमें electromagnetic tail gate opener button बिल्कुल इसके कैमरा के साथ में। बाकी यहाँ पर अब आप बूट स्पेस देख सकते हो, 433 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस आपको यहाँ पर इसमें मिलेगा। पार्सल ट्रे आपको यहाँ पर इसमें मिलेगी। रियर सीट जो है 60-40 स्प्लिट फंक्शन के साथ आएंगे इसके अंदर। बाकी इसके नीचे आपको यहाँ पर इसमें स्पेयर व्हील मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं अपोलो ब्रांड का 16 इंचेस का रहेगा। एंड यहाँ पर इसमें बूट लाइट, बाकी तो ऐसा कुछ ये है। एंड ब्लैक की जगह पे ग्रे कलर कैसा लग रहा है कमेंट में आप बताना। मेरे को तो पर्सनली काफ़ी अच्छा चेंज लगा पर्सनली। बाकी अब यहाँ से इसको बंद कर देते हैं। एंड अब हम बात कर लेते हैं Hyundai Creta के ऑन रोड प्राइस के बारे में। तो गाइस इस पर्टिकुलर वेरिएंट S ऑप्शन का ना डीजल के अंदर मैनुअल ट्रांसमिशन में एक्स शोरूम प्राइस है 15.82 लाख रुपीस और ये कार आपको ऑन रोड चंडीगढ़ के अंदर पड़ेगी अप्रॉक्सीमेटली 17.65 लाख रुपीस की। आपको ये कार ओवरऑल कैसी लगी मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। बाकी तो कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इन्वॉल्व के कार परफ्यूम का, जिसे जाकर आप जरूर से बाय कर लें। और इतने रखते हैं वीडियो के लिए। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। चैनल को यार याद से सब्सक्राइब करना, क्योंकि ना मैं इस कार के सभी वेरिएंट्स का detailed walk round video post करने वाला हूँ चैनल पर, और साथ ही साथ ना सभी वेरिएंट्स का कंपैरिजन वीडियो भी आएगा चैनल पर। तो चलो इतना ही था इस वीडियो के लिए। Thank you.